प्यारे बच्चों, Lgr Study के इस महत्वपूर्ण क्लास में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि biology में जो है अभी हम लोग जैव प्रक्रम चैप्टर जो है वो पढ़ाई कर रहे हैं और जैव प्रक्रम चैप्टर में आप सभी को पता होगा कि श्वसन हम लोग पूरा कंप्लीट कर चुके थे पिछले ही क्लास में, और आज जो है वो श्वसन से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन पहले डिस्कशन करेंगे जो कि ncert का क्वेश्चन है, तो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा। सबसे पहले हम लोग श्वसन जो टॉपिक पढ़ाई किए थे उसका कुछ क्वेश्चन डिस्कशन करेंगे और फिर आज जो हम लोग शुरू करने वाले हैं वो वहन है। क्या है? वहन। तो वहन को पढ़ेंगे, उससे पहले कुछ क्वेश्चन देखते हैं, ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि श्वसन के लिए ऑक्सीजन प्राप्त करने की दिशा में एक जलीय जीव की अपेक्षा स्थलीय जीव किस प्रकार लाभप्रद हैं। पहले क्वेश्चन समझिए, फिर आंसर आपको ऑटोमेटिक समझ में आ जाएगा। इस क्वेश्चन में बोला गया कि भाई हम लोग श्वसन करते हैं, श्वसन मतलब सांस लेते हैं, सांस में मुख्य रूप से जो जीव हैं वो ऑक्सीजन लेते हैं। तो ऑक्सीजन प्राप्त करने की दिशा में जो जलीय जीव है उसके तुलना में स्थलीय जीव, जलीय जीव जो जल में रहते हैं उसे जलीय जीव कहते हैं, जैसे कि मछली है और जल में रहने वाले सभी जीव। स्थलीय जीव जो जमीन पर रहते हैं जैसे मनुष्य है, गाय, भैंस, ये सारे के सारे मतलब जमीन पर रहने वाले जीव को स्थलीय जीव कहते हैं। तो यहाँ पर बोला गया कि जब श्वसन एक प्रक्रिया हो उसमें ऑक्सीजन प्राप्त करने की दिशा में अगर बात किया जाए तो जलीय जीव के अपेक्षा जो है वो स्थलीय जीव जो है ज़्यादा लाभप्रद है, यानी को स्थल यानी कि स्थलीय जीव जो है वो ऑक्सीजन प्राप्त करने में ज़्यादा मतलब कह सकते हैं कि लाभकारी है स्थलीय जीव के अपेक्षा, जलीय जीव की अपेक्षा में। जल में रहने वाले जीव को ऑक्सीजन प्राप्त करने में कठिनाई होता है, लेकिन स्थल यानी कि जमीन पर रहने वाले जीव को ऑक्सीजन प्राप्त करने में उतना ज़्यादा कठिनाई नहीं होता है जितना ज़्यादा कठिनाई जल में रहने वाले जीव को होता है। तो चलिए जानते हैं कि कैसे स्थल पर रहने वाले जीव को ऑक्सीजन प्राप्त करने में लाभ मिलता है, यानी कि फायदा मिलता है जल में रहने वाले जीव के अपेक्षा। तो देखिए होता क्या है वो समझिए। आप इसका शुद्ध आंसर कैसे लिखेंगे? लिखेंगे कि जलीय जीव में जो है आ, जलीय जीव जलीय जीव जो है वो जल में विलय, विलय मतलब घुला हुआ ऑक्सीजन का उपयोग करते हैं। सही बात है कि जो जलीय जीव है, जो जल में रहने वाले जीव है, वो जल में विलय ऑक्सीजन का उपयोग करते हैं, यानी कि जो ऑक्सीजन जल में पाया जाता है उसी ऑक्सीजन को श्वसन के रूप में जल में रहने वाले जीव लेते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि एच टू ओ होता है जल, तो जल में हाइड्रोजन है और ऑक्सीजन है, तो यही ऑक्सीजन जो है जल में रहने वाले जीव श्वसन के रूप में लेता है। क्योंकि जल में विलय ऑक्सीजन की मात्रा वायु में ऑक्सीजन की मात्रा आ, ऑक्सीजन की मात्रा की तुलना में बहुत कम है। सही बात है। वायुमंडल में जितना ज़्यादा मात्रा में ऑक्सीजन है उतना ज़्यादा मात्रा में जल में ऑक्सीजन नहीं है। और यही कारण है कि जलीय जीव जो है, जलीय जीवों की श्वसन दर स्थलीय जीवों की अपेक्षा कम होती है। सही बात है। वायुमंडल में हम ऑक्सीजन तेजी से ले पाते हैं, लेकिन जल में रहने वाले जीव उतना फास्टली ऑक्सीजन नहीं ले पाते, क्योंकि वहाँ पर ऑक्सीजन का मात्रा ही कम है। तो जहाँ पर मात्रा कम होगा वहाँ पर कम टाइम में मतलब अधिक ऑक्सीजन वो नहीं ले पाएंगे, लेकिन हम लोग कम टाइम में भी ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन क्या कर पाते हैं, ले पाते हैं स्थल पर रहने वाले जीव। ठीक है, स्थलीय जीव श्वसन के लिए, स्थलीय जीव श्वसन के लिए वायुमंडल के ऑक्सीजन का उपयोग करते हैं। सही बात है। स्थल में रहने वाले जो जीव है, जमीन पर रहने वाले जीव, वो हवा में जो ऑक्सीजन है उसका उपयोग करते हैं। इसीलिए ऑक्सीजन प्राप्त करने की दिशा में एक जलीय जीव की अपेक्षा स्थलीय जीव लाभप्रद हैं। और स्थल के जो जीव है वो वायुमंडल से ऑक्सीजन लेते हैं, वायुमंडल में ऑक्सीजन ज़्यादा है तो आसानी होता है ऑक्सीजन लेने में, लेकिन जल में ऑक्सीजन कम है तो यहाँ पर ऑक्सीजन प्राप्त करने में कठिनाई होता है। इस तरीका से हम कह सकते हैं कि जल में रहने वाले जीव की अपेक्षा स्थल पर रहने वाले जीव जो है वो ऑक्सीजन प्राप्त करने की दिशा में ज़्यादा लाभप्रद है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि मनुष्य में ऑक्सीजन तथा कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन कैसे होता है? ऑक्सीजन तथा कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन कैसे होता है? आप सभी जानते हैं कि हम लोग ऑक्सीजन ग्रहण करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। तो ऑक्सीजन जो है नाक के रास्ते से फेफड़ा में जाता है, फेफड़ा से ब्लड में जाता है, ब्लड आरबीसी ऑक्सीजन को लेकर के हमारे पूरे शरीर में फैला देता है। और फिर कार्बन डाइऑक्साइड को हम लोग भाप और नाक के रूप में क्या करते हैं, शरीर से बाहर निकालते हैं। तो इसी चीज़ों को कैसे लिखेंगे एग्जाम के अंदर सिस्टमैटिक रूप में, तो उत्तर लिखिएगा तो सबसे पहले लिखिएगा ऑक्सीजन का वहन। मतलब सबसे पहले हम लोग ये जानने वाले हैं कि ऑक्सीजन कैसे हमारे शरीर में एक जगह से दूसरे जगह तक जाता है। तो देखिए होता क्या है, हीमोग्लोबिन जो है फेफड़ों में पहुंची हुई वायु में से ऑक्सीजन लेता है। आप सभी जानते हैं कि नाक के माध्यम से हम वायु लेते हैं अपने फेफड़ा में, और वो फेफड़ा में पूरा वायु जाता है, उसमें सब चीज़ होता है। तो उसमें से क्या करता है, हीमोग्लोबिन जो है ऑक्सीजन छांट लेता है, और वे क्या करता है, हीमोग्लोबिन क्या करता है, ऑक्सीजन को उन ऊतकों तक ले जाते हैं जहां ऑक्सीजन की कमी है। फेफड़ा में सभी हवा प्रवेश किया, carbon dioxide, helium, nitrogen, oxygen सब गया, लेकिन फेफड़ा में हीमोग्लोबिन क्या करता है, जो ब्लड ब्लड में होता है हीमोग्लोबिन, आपको पता होना चाहिए। तो ब्लड में एक प्रकार का कण है हीमोग्लोबिन। तो हीमोग्लोबिन क्या करता है, फेफड़ा में जो हवा गया है उसमें से ऑक्सीजन छांट लिया और छांट करके वो शरीर के सभी भागों तक पहुंचा देता है जहां पर ऑक्सीजन की मात्रा क्या है, कम है। कुछ समझ में आ गया? तो इस तरीका से आप जो है बोल सकते हैं कि ऑक्सीजन जो है पहले नाक होते हुए फेफड़ा में गया, फेफड़ा से उसको हीमोग्लोबिन क्या कर लिया, उठा लिया, और हीमोग्लोबिन ले करके पूरे शरीर में क्या कर दिया, फैला दिया, जहां पर हीमोग्लोबिन का सॉरी ऑक्सीजन का कमी था। <clears throat> ये तो हो गया कि कैसे <clears throat> हमारे पूरे शरीर में ऑक्सीजन एक जगह से दूसरे जगह जाता है। लेकिन अब बात करेंगे कि कार्बन डाइऑक्साइड का वहन कैसे होता है, कार्बन डाइऑक्साइड कैसे हमारे शरीर में एक जगह से दूसरे जगह यात्रा करता है। परिवहन मतलब यात्रा करना, एक जगह से दूसरी जगह जाना। तो देखिए कार्बन डाइऑक्साइड जो है जल में अधिक घुलनशील है, ऐसा ही लिखेंगे आप, जल्दी जल में घुल जाता है, इसीलिए इसका हमारे शरीर में ऊतकों से फेफड़ों तक हमारे रक्त में प्लाज्मा में घुले हुए रूप में वहन होता है। रक्त में जो प्लाज्मा पाया जाता है, प्लाज्मा द्रव के रूप में होता है और प्लाज्मा में ही घुल जाता है कौन, कार्बन डाइऑक्साइड, और प्लाज्मा के साथ ही एक जगह से दूसरी जगह जाता है, जहां इसका वाष्पीकरण रक्त में, रक्त से वायु में हो जाता है। अब रक्त में था कार्बन डाइऑक्साइड, उसका वाष्पीकरण हो गया और वो वायु में आ गया, और फिर यह नासा द्वार यानी कि नाक के मार्ग से हम लोग इसको बाहर निकाल देते हैं, ये बाहर चली जाती है। ठीक है, तो इस तरह से आप बोलेंगे कि कार्बन डाइऑक्साइड का वहन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि गैसों के विनिमय के लिए मानव फुफ्फुस में अधिकतम क्षेत्रफल को कैसे अभिकल्पित किया गया है। फुफ्फुस मतलब फेफड़ा, फेफड़ा जो है वो आपको पता होना चाहिए कि श्वसन के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। हम नाक के हेल्प से जितना भी वायु लेते हैं वो फेफड़ा में ही जाता है, और फेफड़ा जो है वहाँ पर क्या करता है, सभी वायु में से ऑक्सीजन को छांटता है और ऑक्सीजन को चूस करके शरीर में क्या करता है, फैलाने का काम करता है हीमोग्लोबिन के हेल्प से। तो क्षेत्रफल जितना ही ज़्यादा होगा फेफड़ा का, उतना ही ज़्यादा ऑक्सीजन वो चूस पाएगा, यानी कि सक कर पाएगा। तो कैसे क्षेत्रफल बढ़ाया गया है जो हमारा फुफ्फुस है, यानी कि फेफड़ा, उसका वो समझिए। देखिए, मानव फुफ्फुस में अनगिनत कूपिकाएं होती हैं। क्या होती है? कूपिकाएं। कूपिकाएं हमने आपको पिछले क्लास में दिखाया भी था, वो फुफ्फुस में पाया जाता है। कुछ इस तरीका का उंगली जैसा आकार पाया जाता है। उंगली जैसा क्या पाया जाता है? आकार पाया जाता है। यदि इनके सम्मिलित क्षेत्रफल का आकलन करें तो वह लगभग 80 वर्ग मीटर के बराबर होगा, यानी कि समझ सकते हैं 80 स्क्वायर मीटर के बराबर होगा, कितना ज़्यादा है, ठीक है। अतः इन कूपिकाओं की ही अभिकल्पना है कि हमारे फुफ्फुस का क्षेत्रफल अधिक होता है। ये जो उंगली जैसा आकार पाया जाता है हमारे फेफड़ा में, तो वो उंगली जैसा आकार ही क्षेत्रफल को बढ़ा देता है और हम ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन क्या कर पाते हैं, ले पाते हैं श्वसन के रूप में। अगला क्वेश्चन, हम अब जो है ये क्वेश्चन तो आपका कंप्लीट हो गया जो आपके श्वसन से संबंधित था। अब हमारा टॉपिक है वहन। अब हम लोग वहन पढ़ेंगे। हम लोगों ने पढ़ा पोषण, श्वसन और अब पढ़ेंगे वहन, और वहन के बाद उत्सर्जन पढ़ेंगे और उत्सर्जन पढ़ने के बाद ये चैप्टर ही आपका खत्म हो जाएगा। तो वहन समझिए क्या होता है। वहन जो शब्द है, वहन शब्द का मतलब होता है एक जगह से दूसरे जगह तक जाना, और एक जगह से दूसरी जगह तक जाना हम लोग वाहन से करते हैं। किससे करते हैं? वाहन से करते हैं, यानी कि जो गाड़ियां हैं उससे हम एक जगह से दूसरे जगह जाते हैं। लेकिन मनुष्य के शरीर में तो कोई बस, ट्रक या फिर गाड़ी नहीं है, यहाँ पर कुछ अलग ही सिस्टम है। तो वहन का सीधा मतलब है, अगर biology में वहन पढ़ रहे हैं तो इसका मतलब है कि हमारे शरीर में किसी चीज़ का एक जगह से दूसरे जगह जाना, ठीक है। तो आप ऐसे ही बोल सकते हैं कि किसी भी शारीरिक पदार्थ का एक जगह से दूसरी जगह जाना ही वहन है। अगर वहन को मैं डिटेल में समझाने का कोशिश करूँ तो हम बोल सकते हैं कि वहन का अर्थ जो है वो परिवहन होता है। क्या होता है? परिवहन। परिवहन मतलब एक जगह से दूसरी जगह जाना होता है। और वर्तमान संदर्भ में, वर्तमान संदर्भ में हम लोग biology पढ़ रहे हैं, तो biology के अंदर जो है परिवहन का मतलब जो है पदार्थों का शरीर के एक आंतरिक भाग से दूसरे आंतरिक भाग तक जाना है। मानव के शरीर में या फिर किसी सजीव के शरीर में कोई पदार्थ एक जगह से दूसरे जगह जाता है उसे ही वहन कहते हैं। आप सोचेंगे कि क्या सर हमारे शरीर में भी कोई पदार्थ एक जगह से दूसरे जगह जाता है? एकदम जाता है। जैसे ऑक्सीजन का ही देख लीजिए, ऑक्सीजन हमारे नाक में प्रवेश किया, नाक से गया फेफड़ा में, फेफड़ा से उसको ब्लड का हीमोग्लोबिन उठाया और पूरे शरीर में फैलाया। तो ऑक्सीजन देख लीजिए एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है कि नहीं, एकदम जा रहा है। हमारा जो ब्लड है वो हृदय से निकल करके पूरे शरीर में जाता है, फिर पूरे शरीर से हृदय में आता है। तो देखिए ब्लड का भी आना जाना हो रहा है कि नहीं। भोजन आप करते हैं, भोजन करते हैं तो मुंह में डालते हैं, मुंह में डालते हैं, मुंह से ग्रास नली होते हुए आमाशय में जाता है, आमाशय से छोटी आंत में जाता है, छोटी आंत से बड़ी आंत में जाता है, बड़ी आंत से मलाशय में जाता है, फिर हम उस लोगों उसका त्याग कर देते हैं। तो देख लीजिए भोजन भी यात्रा किया कि नहीं, मुंह से लेकर के जो है वो मलाशय तक जाने का यात्रा तय किया भोजन भी। तो इसका मतलब है कि हमारे शरीर में भी बहुत सारे पदार्थ एक जगह से दूसरे जगह तक यात्रा करता है और उसी यात्रा को वहन कहते हैं। वहन क्या क्या होता है देखिए, जैसे कि मानव में पोषक पदार्थ, सही बात है, पोषक पदार्थ एक जगह से दूसरी जगह जाता है कि नहीं भोजन के रूप में। हम भोजन के रूप में पोषक पदार्थ खाते हैं तो वो हमारे शरीर में पूरा फैलता है। गैस भी जाता है हमारे शरीर में, ऑक्सीजन। उत्सर्जी पदार्थ यानी कि जो हमारा भोजन पच जाता है, पचने के बाद जो नहीं पचने वाला पदार्थ बचता है, सीधा समझ लीजिए कचरा बचता है, तो वो एक जगह से दूसरी जगह जाता है तो उसको उत्सर्जी पदार्थ कहते हैं। हार्मोन भी सही बात है, हार्मोन हमारे शरीर में एक जगह से दूसरी जगह यात्रा करता है। जैसे कि आप लोगों को पता होना चाहिए कि मतलब कई हार्मोन ऐसे जो स्रावित कहीं और होती है और उसका निष्कासन कहीं और से होता है, तो हार्मोन भी होते हैं। तथा पौधों में अगर बात किया जाए तो मुख्यतः जो है खनिज पदार्थ जैसे कि जल है, लवण है, मिट्टी से लेने का काम करते हैं वो लोग। और भोजन का भी वहन होता है पौधा में। पौधा में पत्ती में भोजन बनता है और पत्ती से लेके सभी तना में, सभी जड़ में भी जाता है। तो इसका मतलब पौधा पौधा में भोजन का भी एक जगह से दूसरे जगह जाने का जो काम है होता है। तो ये सारे जो काम है वो वहन कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? वहन कहलाते हैं। हम सबसे पहले मानव में वहन पढ़ेंगे, फिर पौधा में वहन पढ़ेंगे। देखेंगे कि मानव में किस किस चीज़ों का कहाँ से कहाँ तक जो है आना जाना होता है और मनुष्य में कौन कौन सा चीज़ एक जगह से दूसरे जगह तक आता जाता रहता है वो पहले देखेंगे, और कैसे आता है, किस अंग के हेल्प से आता है, किस अंग के हेल्प से जाता है, वो सब पहले देखेंगे। फिर पौधा में भी पढ़ेंगे वहन कि पौधा में कैसे कोई भी पदार्थ एक जगह से दूसरे जगह जाता है, किसके हेल्प से जाता है, वो सभी जानेंगे। तो मानव में वहन पढ़ने जा रहे हैं तो सबसे पहले हमें मानव वहन तंत्र पता होना चाहिए कि मानव में किसी भी चीज़ों को एक जगह से दूसरे जगह तक ले जाने में कौन-कौन सा चीज़ काम करता है, कौन-कौन सा अंग काम करता है। तो मानव वहन तंत्र किसे कहते हैं, सबसे पहले वो समझिए। तो सीधा समझ लीजिए कि मानव में पोषक पदार्थ, गैस, उत्सर्जी पदार्थ एवं हार्मोन का नियन, निरंतर हार्मोन का निरंतर आपूर्ति करने वाला जो यंत्र है ना, वही वहन तंत्र कहलाता है। क्या कहलाता है? वहन तंत्र। हमारे बॉडी का वह अंग जो पोषक पदार्थ को एक जगह से दूसरी जगह ले जाता है, गैस यानी कि ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड को एक जगह से दूसरी जगह ले जाता है हमारे बॉडी में, उत्सर्जी पदार्थ यानी कि हमारे शरीर में जो भोजन का पचा हुआ अवशेष है, जिसे कचरा भी कह लो, वो एक जगह से दूसरी जगह जाने का काम करता है। हार्मोन हमारे शरीर में एक जगह से दूसरी जगह जाता है। तो इस सब चीज़ों को एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाने में जो अंग हमारा काम करता है उसे ही वहन तंत्र कहते हैं। उसे ही क्या कहते हैं? वहन तंत्र कहते हैं। वहन तंत्र में अगर देखा जाए तो सिंपल है, तीन चार वहन तंत्र मुख्य रूप से हमें पढ़ाई करना है। तो मानव में वहन तंत्र मुख्यतः, वहन तंत्र के मुख्यतः तीन अवयव हैं, यानी कि एक चीज़ों को दूसरे जगह तक ले जाने में हमारे शरीर में ये तीन अंग बहुत ज़्यादा काम करता है। पहला तो है हृदय। हृदय जो है वो रक्त को एक जगह से दूसरे जगह भेजने और किसी दूसरी जगह से एक जगह तक लाने का काम करता है। तो हृदय पढ़ेंगे कि क्या है, कैसे ये रक्त को एक जगह से दूसरी जगह भेजता है। इसके बाद है रुधिर वाहिकाएं। रुधिर वाहिकाएं जो है वो आपको पता होना चाहिए कि मतलब रुधिर को एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाने का काम करता है, धमनी और शिरा इसी में आता है। इसके बाद है लसिका यानी कि लिम्फ। तो लसिका क्या है, कैसे ये किस चीज़ों को एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाता है, वो सब पढ़ेंगे इसी में। तो तीन वहन तंत्र आपको पढ़ाई करना है मुख्य रूप से, जिसमें पहला यहाँ पर आप लोगों को दिख रहा होगा हृदय। तो चलिए अब सबसे पहले हम हृदय को ही पढ़ेंगे। किसको पढ़ेंगे? हृदय को पढ़ेंगे कि हृदय क्या है। तो हृदय यानी कि हार्ट। हार्ट जो है एक पंप की तरह काम करता है। किसकी तरह काम करता है? हमने यहाँ पर लिख ही दिया है कि हृदय विशेष अनैच्छिक हृदयी पेशियों से बना हुआ एक पंप है। बना हुआ एक क्या है? पंप है। यहाँ पर एक शब्द आया अनैच्छिक। दो चीजें आपको विज्ञान में देखने को मिलेगा, एक तो मिलेगा ऐच्छिक, क्या मिलेगा? ऐच्छिक, और एक मिलेगा अनैच्छिक। तो ऐच्छिक क्या है, अनैच्छिक क्या है? जो काम हमारे मर्जी से होता है उसे कहते हैं ऐच्छिक, और जो काम हमारे मर्जी से नहीं होता है उसे कहते हैं अनैच्छिक। जैसे हृदय का धड़कना हमारे मर्जी से नहीं होता है। कोई भी व्यक्ति ये चाहेगा कि हम अपने हृदय के धड़कना जो सिस्टम है, हमारे हृदय जो धड़कते रहता है उसको अगर हम रोक ले तो नहीं रोक पाएगा। कोई भी व्यक्ति अपने हृदय के धड़कन को नहीं रोक पाएगा। अगर उसका हृदय चल रहा है तो वो ऑटोमेटिक चलता ही रहेगा। ये है अनैच्छिक क्रियाएं, जैसे छींक का आना भी अनैच्छिक क्रिया है। खट्टे चीज़ों को देखकर मुंह में पानी आना, जैसे अचार हो गया, बाकी खट्टे चीज़ इमली हो गया, ये सब चीज़ों को देख करके जनरली लोगों के मुंह में पानी आ जाता है। पलक का झपकना, ये सब अनैच्छिक क्रिया है, इस पर हमारा आपका कोई कंट्रोल नहीं होता है। तो हृदय भी जो है वो अनैच्छिक हृदय पेशियों से बना होता है। अनैच्छिक हृदय पेशियों, पेशी मतलब एक अलग प्रकार का ही पेशी होता है, मतलब मांसल चीज होता है, उससे हमारा हृदय बना होता है। और ये एक पंप के जैसा होता है। किसके जैसा? पंप। पंप जैसे हवा में हवा भरते हैं, साइकिल में आपने हवा भरा होगा कई बार, तो वो पंप क्या करती है, हवा को वायुमंडल से लेके आपके साइकिल के ट्यूब में भर देती है। तो उसी तरीका से जो हमारा हृदय है वो भी ब्लड को एक जगह से दूसरी जगह तक भेजने का काम करती है, जो रुधिर को शरीर के अंगों से खींचकर फेफड़ों तथा गुर्दों, गुर्दा मतलब किडनी, आप फेफड़ा तो जानते ही हैं, में जो है शुद्ध होने के लिए भेजता है। शरीर के विभिन्न भागों से रक्त को खींच लेता है, पहले खींचने के बाद फेफड़ा में भेजा और किडनी में भेजा, वहाँ से शुद्ध होकर के आएगा फिर से हृदय में ब्लड, और हृदय में आया तो हृदय फिर उसे क्या करेगा, तो पूरे शरीर में फैलाएगा, और पुनः शुद्ध रुधिर को पूरे शरीर में भेजना यानी कि पूरे शरीर में फैलाना हृदय का क्या है, काम है। तो हृदय का काम आप लोगों ने देख लिया। हृदय के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी याद रखिएगा जो डायरेक्ट ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है। पहला पहला चीज है, मानव हृदय मुट्ठी के आकार का होता है। कई बार हृदय मतलब होता है हार्ट, हार्ट मतलब दिल कहते हैं कई बार लोग। जो दिल है ना, कुछ इस तरह के दिल बना देते हैं लोग, ये एकदम बकवास चीज़ें हैं। ये इसका, इस वाले दिल का साइंस से कोई नाता रिश्ता नहीं है। ऐसा दिल का आकार नहीं होता साइंस के अंदर। साइंस के अंदर दिल का आकार कैसा होता है, पूछेगा कि हृदय का आकार कैसा होता है तो बोलेंगे मुट्ठी के जैसा। किसके जैसा? अरे मुट्ठी, चारों अपना मुट्ठी बांधते होंगे ना आप लोग, मुट्ठी बांधना जानते हैं ना, तो मुट्ठी के जैसा होता है हृदय का आकार। हृदय का आकार किसके जैसा होता है? मुट्ठी के जैसा होता है। मानव हृदय में चार कोष्ठक होते हैं, यानी कि मानव के हृदय में कितने कोष्ठक, कोष्ठक मतलब समझ लो कमरा, कोष्ठक मतलब कमरा होते हैं, यानी कि रूम होते हैं। क्या होते हैं? रूम होते हैं। हृदय में कितने रूम होते हैं, यानी कि कोष्ठक होते हैं, तो हृदय में होते हैं भाई साहब चार रूम, यानी कि चार कोष्ठक। अभी फिगर में भी दिखाएंगे कि क्या है नहीं है। पहला है दायां अलिंद, दूसरा है दायां निलय, तीसरा है बायां अलिंद और चौथा है बायां निलय। अगर आप देखना चाहें तो हम ये सभी चीज़ें दिखा भी सकते हैं जो कि फिगर में हम लेकर के आए हैं आपके लिए।
यही है आपका हृदय। हृदय का यही जो है ना रियल इमेज है, ठीक है। इसमें देखिए कि कौन चार कोष्ठक हैं, कौन चार कमरा होते हैं हृदय में, तो इसको देखने के लिए यहाँ पर हमें ध्यान देना होगा। इधर से तो आपको ब्लू वाला पार्ट दिखाई दे रहा है और इधर से आपको जो है मतलब क्या कहेंगे इसको, कौन सा कलर कहेंगे, तो ब्रिक यानी कि ईंट के कलर जैसा आपको दिखाई दे रहा होगा। इधर ध्यान दीजिएगा कि बायां निलय क्या है। ये वाला जो पार्ट है, ये वाला जो पार्ट है, इस पार्ट को कहते हैं हम बायां निलय। क्या कहते हैं? बायां निलय। और फिर इससे ऊपर जो ब्लू वाला जितना भी चीज़ आपको दिखाई दे रहा है यही कहलाता है दायां, सॉरी हाँ दायां, सॉरी ये दायां निलय है और ये दायां अलिंद है। ये दायां निलय हुआ और ये वाला पार्ट हुआ दायां अलिंद। तो दायां निलय और दायां अलिंद समझ में आ गया। और ये वाला जो पार्ट है, यहाँ से हल्का ये गेट बंद कर दीजिए, मान लीजिए ये वाला जो पार्ट है हमारे दिल का, ये कहलाता है बायां निलय। क्या कहलाएगा ये? बायां निलय, ये ये है, ठीक है, ये बायां निलय कहलाएगा। और इसके बाद जो ये वाला पार्ट बच गया दिल का, ये वाला पार्ट, उसे ही कहते हैं बायां अलिंद। तो ये चार चीज़ आपने समझ लिया। चार पार्ट में हमारा दिल विभा-, विभाजित है। बायां अलिंद, बायां निलय, दायां निलय, दायां अलिंद। ये चीज़ आप लोगों ने क्या कर लिया, देख लिया। अब इस चीज़ों, चारों चीज़ों को समझने के बाद हम दिल के बारे में कुछ और जानकारी हम आपको देने की कोशिश करते हैं। अगला क्या है भाई साहब, हृदय के संकुचन को सिस्टोल कहते हैं। संकुचन को क्या कहते हैं? संकुचन मतलब उसका सिकुड़ना, सिकुड़ना यानी कि छोटा होना। आपको पता होना चाहिए कि हृदय छोटा होता रहता, बड़ा होता, छोटा बड़ा होता रहता। जब धा-, आ, ये करती है मतलब हृदय धड़कती है उस टाइम पर, तो जब सिकुड़ती है, संकुचन मतलब सिकुड़ना, हृदय के सिकुड़ना को यानी कि हृदय के साइज का छोटा होना जो है सिस्टोल कहलाता है। एवं फैलना या इसी को अनुस-, अनुशिथिलन कहते हैं। फैलना या अनुशिथिलन, फैलना यानी कि बड़ा होना, अनुशिथिलन, आ, को जो है डायस्टोल कहते हैं। फैलना या अनुशिथिलन को हम लोग क्या कहते हैं, डायस्टोल कहते हैं। तो सिस्टोल और डायस्टोल, हृदय क्या करता रहता है, सिस्टोल करता रहता है और डायस्टोल करता रहता है। सिस्टोल मतलब सिकुड़ना, डायस्टोल मतलब फैलना। ये चीज़ें याद रखने की कोशिश करेंगे। अगला है कि आलिंद की अपेक्षा निलय की, आलिंद की अपेक्षा निलय की पेशीय भित्ति मोटी होती है। आलिंद जो है पतला होगा, उसका जो वाल होगा, उसका जो मतलब चमड़ा होगा वो पतला होगा और निलय सॉरी नील आलिंद की अपेक्षा निलय निलय जो है हल्का मोटा होता है। निलय क्या होता है? मोटा होता है। क्यों? क्योंकि निलय को पूरे शरीर में अधिक रक्तचाप से रुधिर भेजना होता है। निलय ज़्यादा प्रेशर लगा करके पूरे शरीर में ब्लड को भेजता है, तो निलय ज़्यादा प्रेशर लगाएगा, ज़्यादा अगर प्रेशर लगाएगा और अगर ये इसका वाल कमज़ोर होगा तो फट जाएगा ना भाई। इसीलिए निलय का जो भित्ति बनाया गया है भगवान के द्वारा वो हल्का मोटा बनाया गया। क्या बनाया गया है? मोटा बनाया गया। चीज़ें समझ में आ गया होगा आप लोगों को। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, आगे की चीज़ों को समझने की कोशिश कीजिएगा। इसके बाद जो है अगला है कि परिवहन एक परिवहन का एक पूरा सॉरी परिवहन का एक चक्कर पूरा करने में रक्त को हृदय से होकर दो बार गुजरना पड़ता है। कैसे? पहली बार तो पूरे शरीर से रक्त आया हृदय में, हृदय में आया और हृदय ने उस ब्लड को फेफड़ा में भेजा और किडनी में भेजा। उधर से आया ब्लड, गंदा वाला ब्लड पूरे शरीर से आया हृदय में, और हृदय क्या किया, हृदय में पहली बार आया तो उसने फेफड़ा और किडनी को भेज भेज दिया। फेफड़ा और किडनी उसको साफ करता है। फेफड़ा और किडनी क्या करता है? फेफड़ा का काम है ब्लड मिल ब्लड में ऑक्सीजन मिलाना, और किडनी का काम है ब्लड को साफ करना। ब्लड को क्या करना? साफ करना। तो पहले किडनी में जाता है और किडनी से आता है फेफड़ा में, और फिर फेफड़ा क्या करता है, ब्लड को फिर से हृदय में भेज देता है। ब्लड को फिर से कहाँ भेजता है? हृदय में। तो हृदय में दो बार आया ब्लड, एक तो गंदा वाला ब्लड आया और फिर गंदा वाला ब्लड को हृदय क्या कर दिया, फेफड़ा में किडनी में भेजा, और फेफड़ा किडनी होते हुए फिर से ब्लड आया हृदय में, और हृदय फिर से उसको पूरे शरीर में क्या करता, फैलाता है। तो एक चक्कर पूरा करने के टाइम पर हृदय के अंदर दो बार ब्लड आया। हृदय में कितना बार ब्लड आया? दो बार। एक तो गंदा ब्लड आया पूरे शरीर से, उस गंदा ब्लड को फेफड़ा किडनी में भेज दिया हृदय ने, और फिर फेफड़ा किडनी होते हुए ब्लड हमारे हृदय में आया, और फिर वो हृदय जो है पंप किया ब्लड को और पूरे शरीर में क्या कर दिया, फैला दिया। तो इस तरह से देखा जाए तो हृदय में जो होकर दो बार गुजरता है ब्लड, हृदय से होकर एक चक्कर में कितना बार गुजरता है, दो बार गुजरता है। इसीलिए मनुष्य में रक्त परिवहन परिसंचरण को दोहरा परिसंचरण कहते हैं। एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया क्वेश्चन है कि मानव हृदय जो है, मानव हृदय में किस तरह का परि मानव हृदय का जो परिवहन संचरण तंत्र है वो कैसा है। तो मानव हृदय जो है वो दोहरा परिसंचरण तंत्र है। दोहरा परिसंचरण तंत्र इसीलिए कहते हैं क्योंकि इसमें दो बार ब्लड आती है एक चक्कर लगाने के दरमियान ही, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं और अब हम देखेंगे कि हमारा हृदय कैसा है, ये कैसे वर्क करता है। तो हमने हृदय के बारे में दिखाई दिया कि ये आपका हृदय है, हृदय में क्या होता है वो समझने की क्या कीजिएगा, कोशिश कीजिएगा। ये हृदय काम कैसे करता है वो देखिएगा। ये है महाधमनी, ये जो आपको नस जैसा चीज़ दिखाई दे रहा होगा, पाइप जैसा, ये पाइप है महाधमनी। ये पाइप क्या है भाई साहब? तो ये पाइप है महाधमनी। हल्का कलर चेंज कर लिया जाए, महाधमनी है। तो महाधमनी आपने देख लिया। ये जो है वो शरीर के ऊपरी भाग से महाशिरा है। ये क्या है? महाशिरा। ठीक है, तो एक महाधमनी आपने देख लिया, एक महाशिरा देख लिया। हमारा जो हृदय है शरीर के बीच में है, हृदय से ऊपर हमारा मुंडी है और हृदय से नीचे आप जानते हैं कि पेट है और टांग उंग है, यानी कि हृदय शरीर के पूरे बीच में है। तो शरीर के ऊपरी भाग से जो आने वाला सीरा है वो ये वाला है। ऊपर वाले भाग से सीरा जो आता है वो ये है, ये वाला पाइप ऊपरी भाग से आने वाला सीरा है। इसके बाद हमने बताया है कि दायां अलिंद क्या है, ये वाला जो पार्ट है हृदय का, हृदय का ये वाला जो पार्ट है वो दायां अलिंद कहलाता है। और एक पाइप नीचे से भी दिख रहा होगा कि एक नलिका इधर से भी गई है, नाली टाइप से। यही है शरीर के निचले भाग से महाशिरा, नीचे वाले भाग से जो महाशिरा गया है वो इधर से ही गया है। इस वाले पार्ट को हम लोग प्यारे बच्चों कहते हैं दायां निलय। क्या कहते हैं? दायां निलय कहते हैं। और विभाजिका क्या है समझने की कोशिश कीजिएगा। ये निलय और ये अलिंद, ये अलिंद और ये निलय, अलिंद और निलय को दो भागों में बांटने का काम करता है ये वाला भित्ति, ये वाला दीवाल दिख रहा होगा इधर से, ये वाला दीवाल, इसी दीवाल को कहते हैं विभाजिका। विभाजिका मतलब विभाजन करके रखता है हृदय को, हृदय को विभाजन यानी कि दो भागों में बांट के रखता है, निलय और अलिंद दो भागों में बांट के रखता है। इसके बाद ये इधर से जो पाइप दिखाई दे रहा होगा, ये पाइप के जैसे दिखाई दे रहा है कि नहीं, इस पाइप का नाम है फुफ्फुस धमनिया। और एक पाइप हृदय से और निकला हुआ ये वाला देखते हैं, ये वाला जो ठीक चीज़ है वो जो पाइप है वो क्या है भाई साहब, तो वो है फुफ्फुस सिराएं। ये क्या है? फुफ्फुस सिराएं हैं। ये वाला पार्ट ऑलरेडी हम पहले आपको बता चुके हैं कि ये वाला पार्ट जो है ये बायां अलिंद कहलाता है और इसके नीचे वाला पार्ट बायां निलय कहलाता है। ठीक है, तो शरीर, शरीर में जो हृदय है उसके सारे अंगों को आपने देख लिया। अब देखिए कि हृदय में रक्त कैसे एक जगह से दूसरे जगह जाता है, पहले कहाँ जाता है, फिर कहाँ जाता है, फिर कहाँ जाता है। देखिए देखिए हमने कुछ डायग्राम लिया आपके लिए। ये पहला स्थिति है, फुफ्फुस सिरा खोजिए कहाँ है, तो फुफ्फुस सिरा ये वाला है। फुफ्फुस सिरा क्या है, ये वाला है। यहाँ से हमारे शरीर में क्या होता है, फुफ्फुस सिरा जो है विऑक्सीजनित रुधिर सबसे पहले यहाँ आता है, यानी कि गंदा ब्लड पूरे शरीर से किस होकर के हमारे हृदय में प्रवेश करता है। पूरे शरीर से गंदा ब्लड जो है वो सबसे पहले फुफ्फुस सिरा होते हुए हमारे हृदय में प्रवेश करता है, पहला। और फुफ्फुस सिरा से ये चला जाता है आपका बायां अलिंद में, यही बायां अलिंद है ना भाई साहब, यही ना बायां अलिंद है, बायां अलिंद में चला गया। अब बायां अलिंद से गया बा, बायां, दूसरा नंबर पे कहाँ गया, बायां निलय में गया, मतलब इस वाले पार्ट में आया, ठीक। और इस वाले पार्ट में आने के बाद ये ब्लड आ जाता है तीसरा नंबर पर कहाँ, प्रमुख धमनी में, जिसको महाधमनी कहते हैं। जिसको क्या कहते हैं, महाधमनी कहते हैं। <clears throat> देख सकते हैं महाधमनी में, मतलब इधर इधर से आया ब्लड, इधर से आते हुए ये यहाँ आया और फिर देख सकते हैं इधर की तरफ तीर लगाया हुआ है, ये महाधमनी अंदर से नीचे से पाइप जाएगा, इसका नीचे से पाइप जाएगा और महाधमनी होते हुए यहाँ निकलेगा। महाधमनी होते हुए क्या होगा, यहाँ पर निकलेगा। महाधमनी यही ना, यही ना है। तो ये महाधमनी में विऑक्सीजनित रुधिर को लिया, मतलब ये गंदा रुधिर है, ये बाहर निकल रहा है, ये गंदा ब्लड ही है, ये गंदा ब्लड ही है। ये ब्लड जो है हृदय अभी गंदा ब्लड को कहाँ भेज रहा है, तो शरीर के अंग नहीं, शरीर के ये जो है मतलब आप कह सकते हैं इसको शरीर का अंग है यहाँ पर फेफड़ा और किडनी, फेफड़ा और किडनी में भेजा। महाधमनी होते हुए ब्लड कहाँ गया, फेफड़ा में गया और किडनी में गया। फिर शरीर के अंग जो फेफड़ा किडनी है उससे कहाँ गया, प्रमुख शिरा में गया। प्रमुख कहाँ गया, शिरा में गया। तो प्रमुख शिरा कहाँ पर है वो देख लीजिए, ठीक है कि वहाँ बिल्कुल ठीक है, प्रमुख, हाँ ठीक है, प्रमुख शिरा में गया, जिसको महाशिरा भी कहते हैं। क्या कहते हैं, महाशिरा, ये वाला है महाशिरा। किडनी, पहले किडनी में जाता है, किडनी ब्लड, गंदा ब्लड में से उसको साफ करता है और फिर फेफड़ा में गया। किडनी से कहाँ गया, फेफड़ा में गया। फेफड़ा उसमें ऑक्सीजन मिलाता है और ऑक्सीजन मिला हुआ ब्लड जो है वो महाशिरा होते हुए, मतलब इधर होते हुए, इधर होते हुए वो फिर से क्या करता है, हमारे हृदय में प्रवेश करता है। एक बार आया, फिर गया, फिर आया हमारे हृदय में। आ, ये भी ऑक्सीजनित रुधिर ही है, विऑक्सीजनित रुधिर हमारे इसमें पहुंचा। फिर ये क्या करता है, दायां अलिंद में भेजा और दायां अलिंद से बायां अलिंद में भेजा, मतलब यहाँ, यहाँ से आया यहाँ, और यहाँ से अब क्या होगा, तो ब्लड जो है इधर से निकलते हुए आएगा सिक्स नंबर में फुफ्फुस धमनी पर। फुफ, अच्छा एक मिनट, एक मिनट, विऑक्सीजनित रुधिर और ऑक्सीजनित, विऑक्सीजनित, सब में तो विऑक्सीजनित लिख दिया, यहाँ पे कुछ टाइपिंग मिस्टेक है, ये ऑक्सीजनित रुधिर होना चाहिए। अब ये क्या होगा, फुफ्फुस धमनी में आएगा, फुफ्फुस धमनी है ये यहाँ पर आएगा, इधर से होते हुए ब्लड क्या होगा, इधर की ओर आएगा और यहाँ पर निकलेगा ब्लड, यहाँ पर ब्लड क्या होगा, निकलेगा और फुफ्फुस यानी कि फेफड़ा में जाएगा। यहाँ पर कुछ मतलब एक मिनट हो जाएगा, फुफ्फुस बिल्कुल ठीक है, फेफड़ा में नहीं जाएगा, यहाँ से पूरे शरीर में फैलेगा, ठीक है, यहाँ से पूरे शरीर में फैलने का जो है काम होगा। तो कुछ इस तरीका से हमारा जो हृदय है वो क्या करता है, काम करता है और ब्लड को एक जगह से दूसरी जगह मतलब भेजने का काम करता है। अगला है रुधिर वाहिका। हृदय तो आप लोगों ने देखा, हृदय के बाद हम लोग पढ़ने वाले हैं रुधिर वाहिका। तो जानेंगे कि रुधिर वाहिका क्या होता है, यानी कि ब्लड को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में जो वाहिका है, रुधिर वाहिका, वो क्या है। तो रुधिर वाहिका में दो चीज़ें हैं, पहला है धमनी और दूसरा है सीरा। पहला है धमनी और दूसरा है सीरा। जैसा कि हमने अभी आपको दिखाया भी था कि धमनी क्या है, सीरा क्या है। ये धमनी देख रहे हैं, ये नस जो है, ये नस है, पाइप को नस कहिए, तो ये धमनी है और ये पाइप क्या है, सीरा है। तो इसको फुफ्फुस धमनी, इसको फुफ्फुस सीरा बोलते हैं। और ये है आपका महाधमनी और ये है आपका महासीरा। ये क्या है, महासीरा है। और ये है आपका महासीरा जो नीचे वाले पार्ट से जाता है, शरीर के नीचे वाले पार्ट से जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर दो चीज, नस जो है हृदय से ही नस निकलता है, ब्लड वाला नस हृदय से ही निकलता है। तो इसमें दो प्रकार के नस हो गए, एक तो हो गया आपका धमनी और एक हो गया सिराएं। तो चलिए अब धमनी क्या काम करती है, सिराएं क्या काम करती है, उसको जानने का कोशिश करते हैं। रुधिर वाहिका में सबसे पहला हम लोग पढ़ने वाले हैं धमनियाँ। धमनियाँ यानी कि इसको इंग्लिश में आर्टरी कहते हैं। इसका कुछ खासियत समझिए। पहला, धमनी मोटी एवं अधिक लचीली रक्त वाहिनियां हैं, यानी कि ब्लड का नली है ये, ये मोटी होती है और अधिक लचीली होती हैं, ठीक है। दूसरा इसका खासियत है कि यह शुद्ध रक्त को, ये क्या काम क्या करते हैं भाई साहब, शुद्ध रक्त को, ठीक है, शुद्ध रक्त यानी कि ऑक्सीजनित रक्त। यहाँ पर हल्का टाइपिंग मिस्टेक था, यहाँ पर हम यहाँ पर वी ऑक्सीजनित नहीं होना चाहिए, ऑक्सीजनित होना चाहिए। क्या होना चाहिए, सॉरी, या तो ये बिल्कुल ठीक है, यहाँ पर ऑक्सीजनित होना चाहिए। क्या होना चाहिए, ऑक्सीजनित। तो इसमें हल्का आप समझ लीजिएगा। तो यहाँ पर आपने देखा कि यह शुद्ध रक्त यानी कि ऑक्सीजनित रक्त को, यानी कि जिसमें ऑक्सीजन मिला हुआ है, ऑक्सीजनित मतलब जिसमें ऑक्सीजन मिला हुआ है, उस रक्त को हृदय से शरीर के विभिन्न अंगों तक ले जाती हैं। कौन, तो जो धमनियां हैं वो हृदय से निकाला और शरीर के पूरे अंगों में भेजा। दूसरा याद रखेंगे, तीसरा बात कि धमनी का उप अपवाद फुफ्फुस धमनी है। भाई साहब धमनी का अपवाद क्यों है फुफ्फुस धमनी? धमनी का काम है शुद्ध रक्त को पूरे शरीर में फैलाना, लेकिन ये क्या करती है फुफ्फुस धमनी अशुद्ध रक्त को, यानी कि विऑक्सीजनित रक्त, यानी कि जिसमें ऑक्सीजन नहीं है, उसको जो है हृदय से फेफड़ा तक ले जाती है। उसको हृदय से क्या करती है, फेफड़ा तक ले जाती है। जबकि धमनी का मुख्य काम है शुद्ध रक्त को एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाना, लेकिन ये क्या कर दिया, अशुद्ध रक्त को एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाने का काम कर रहा है। अगला चीज इससे याद रखेंगे संबंधित कि इसमें वाल्व नहीं होते हैं। वाल्व मतलब सीधा समझ लीजिए कि गेट, ठीक है, ढक्कन समझ लीजिए। अगला याद रखेंगे कि यह सतही नहीं होती, इसको सॉरी उत्तकों के नीचे पाई जाती है। ये हमारे शरीर में ऊपर से नहीं दिखाई देता है, जो धमनियां हैं वो ऊपर से दिखाई नहीं देता है, उत्तक के नीचे पाई जाती है। कहाँ पाई जाती है? उत्तक के नीचे पाई जाती है। धमनी के बारे में आप इतना बात याद रखेंगे। अगला है हमारा सीराएं। सीरा का सबसे पहला और जस्ट धमनी का उल्टा, सीरा जो है, सीरा पतली एवं कम लचीली होती है। देखेंगे तो यहाँ पर आपको पता चलेगा कि जो धमनी है, धमनी मोटी थी और अधिक लचीली थी, जबकि जो सीरा है आपके वो पतली है और कम लचीली है। जस्ट उल्टा हुआ कि नहीं हुआ, अंतर है दोनों में। दूसरा याद रखेंगे इससे संबंधित कि सीरा अशुद्ध रक्त को, धमनी शुद्ध रक्त को ले जा रहा था, लेकिन ये अशुद्ध रक्त को शरीर के विभिन्न अंगों तक, आ, अंगों से वापस हृदय में लाती है, विभिन्न अंगों से कलेक्ट करके हृदय में लाती है। अगला सीरा का महत्वपूर्ण पॉइंट है कि इस समय तो भाई साहब ए ही लिखा हुआ है, समझ लेना आप लोग, मतलब कुछ ए ही नहीं होना चाहिए, ए बी सी डी होना चाहिए। अगला है कि सीरा का अपवाद फुफ्फुस सीरा है। अपवाद का मतलब क्या है? सीरा का काम है अशुद्ध रक्त ले जाना, लेकिन फुफ्फुस सीरा जो आपको मैंने दिखाया है वो शुद्ध रक्त को फेफड़ा से हृदय तक पहुंचाता है। शुद्ध रक्त को फेफड़ा से कहाँ तक पहुंचाएगा? हृदय तक पहुंचाएगा। इसमें वाल्व होता है, यानी कि गेट, यानी कि ढक्कन होता है इसमें। और यह शरीर में प्रायः त्वचा के नीचे पाई जाती है और किसी किसी स्थान पर दिखाई भी देती रहती है। तो आपको आपके हाथ पाँव या, या फिर आपके शरीर में अगर जो नस दिखाई दे रहा है तो समझ लीजिए वो नस कौन है, तो सीरा है। सीरा और धमनी नस है, सीधा समझ लीजिए। तो जो दिखाई दे रहा ऊपर से कहीं कहीं पे, तो वो क्या है, सीरा है, ठीक है। तो धमनी सीरा आपने देखा। अब हम पढ़ेंगे कोशिका के बारे में कि कोशिका क्या है। तो कोशिका याद रखिएगा, ये भी एक प्रकार का वहन जो है मतलब तंत्र ही है।
और कोशिका क्या समझिए, यह पतली पतली रक्त वाहिनियां हैं। कोशिका जो बहुत ही पतला पतला जाल के जैसा रक्तवाहिका है, यानी कि नस है, बहुत पतला पतला नस कह लो इसको साधारण भाषा में, जो मुख्य वाहिकाओं की शाखाओं और उपशाखाओं के रूप में शरीर में जाल की तरह फैली हुई है। कौन सी जाल की तरह फैली हुई है? तो कोशिका। और बहुत पतला भी होती है, जाल के जितना पतला भी होती है कोशिका, और पूरे शरीर में फैला हुआ है जाल के जैसा, ठीक है। ये काम क्या करती है? तो ये धमनियों से निक, आ, निकली हुई सबसे पतली सिराएं हैं। जो कोशिका है वो सिरा होती है और धमनी से निकला हुआ सबसे पतला सिरा होता है, जिसके सिरे आपस में मिलकर सिराएं बनाती हैं। मिल जाने के बाद क्या करती है? सिरा बनाती है, जो रक्त को हृदय तक वापस लाती है। रक्त को हृदय तक क्या करती है? वापस लाने का काम करती है। सिरा के बारे में इतना याद रखेंगे। अब हमारा अगला है हृदय की कार्य प्रणाली, यानी कि हृदय कैसे काम करता है, हृदय कैसे काम करता है उसके बारे में यहाँ पर हमें क्या करना है, अब पढ़ना है। हृदय का कुछ अलग प्रकार का फिगर इस तरीका का भी हो सकता है, ठीक है। अलग शरीर के अंगों में कोशिकाएं, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। फुफ्फुस के कोशिकाएं, बिल्कुल ठीक है। देखिए ब्लड जो है, ठीक, वो क्या होता है यहाँ पर हम समझाने की कोशिश करेंगे। फुफ्फुस शिरा जो है, फुफ्फुस शिरा जो है वो फेफड़ा वाली शिरा है। यहाँ पर जो है सबसे पहले फुफ्फुस शिरा में ब्लड आता है। फुफ्फुस शिरा के बाद ब्लड जाती है दायां अलिंद में, दायां अलिंद से बायां अलिंद में, बायां अलिंद से मुख्य धमनी होते हुए, जिस यानी कि महाधमनी होते हुए वो जो है हमारे शरीर में जाती है, आ, मतलब छोटे छोटे अंगों में, हाथ पाँव में जाती है। और फिर यहाँ से जाती है महाशिरा में, आ, महाशिरा उसको दायां अलिंद में भेजता है, दायां अलिंद से ब्लड जाता है दायां निलय में, और फिर दायां निलय से निकल करके ब्लड जो है जाती है कहाँ, तो फुफ्फुस धमनिया में। आ फुफ्फुस धमनिया इसको भेज देती है फेफड़ा में। कहाँ भेजती है? फेफड़ा में भेजती है। इस तरीका से ब्लड एक जगह से दूसरी जगह जाता है। इसके बाद जो है हम लोग पढ़ने वाले हैं ब्लड यानी कि रक्त। क्या पढ़ने वाले हैं? रक्त पढ़ने वाले हैं कि आखिर रक्त होता क्या है। अभी तभी से तो ब्लड ब्लड कर रहे हैं, रक्त रक्त कर रहे हैं, तो रक्त के बारे में कुछ बेसिक जानकारी होना चाहिए कि नहीं। तो जानिए रक्त क्या है। रक्त के बारे में अगर जानना शुरू करें तो सबसे पहला बोलिएगा कि रक्त जो है एक तरल संयोजी ऊतक होता है। रक्त क्या है? तो तरल मतलब पानी के जैसा, संयोजी मतलब जोड़ने वाला ऊतक है। क्या है? ऊतक है। तो रक्त क्या हो गया? रक्त यानी कि ब्लड क्या है? ऊतक है। ब्लड क्या है? ऊतक है। कैसा ऊतक है? तो तरल संयोजी ऊतक है। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था कि रक्त कैसा ऊतक है, तो रक्त है तरल संयोजी ऊतक।
जिसका रंग एक विशेष प्रकार के प्रोटीन, एक विशेष प्रकार के प्रोटीन हीमोग्लोबिन के कारण लाल होता है। तो रक्त का जो रंग लाल है वो किसके कारण है? हीमोग्लोबिन के कारण लाल है। और हीमोग्लोबिन क्या है? तो हीमोग्लोबिन है प्रोटीन। हीमोग्लोबिन क्या है? एक प्रकार का प्रोटीन होता है, ठीक है। और इसी प्रोटीन के कारण हमारा रक्त लाल होता है। अगला है कि रक्त पोषक पदार्थों, उत्सर्जी पदार्थों, पोषक पदार्थ, उत्सर्जी पदार्थ, हार्मोन, ये कॉमा होना चाहिए बीच बीच में, हम कॉमा छोड़ दिए हैं। पोषक पदार्थ, कॉमा उत्सर्जी पदार्थ, कॉमा हार्मोन और गैसों को शरीर के एक भाग से दूसरे भाग तक पहुंचाने का काम करता है, ठीक है। समझ में आ गया कि क्या क्या काम करता है। तो पोषक पदार्थ जितने भी हम अगर समझ लो कि ग्लूकोज लेते हैं या फिर जितने भी हम भोजन में पोषक पदार्थ खाते हैं उसको एक जगह से दूसरे जगह तक ले जाने का काम करता है। उत्सर्जी पदार्थ को भी एक जगह से दूसरे जगह तक ले जाने का काम करता है। जैसे हमारे शरीर में यूरिया बनता है तो यूरिया ब्लड में मिक्स होता है और ब्लड उसको ले जाके किडनी में साफ करवा देता है, तो किडनी यूरिया को छांट लेता है और वो पेशाब से हमारे शरीर से बाहर निकल जाता है। तो यूरिया यानी कि पेशाब रक्त में ही होता है और वो जो है हमारे शरीर से बाहर निकलता है, तो वही तो उत्सर्जी पदार्थ हुआ। हार्मोन को भी हमारा रक्त एक जगह से दूसरे जगह तक ले जाने में काम करता है। तो रक्त के बारे में ये चीज़ आपने देखा और इसको याद रखने की कोशिश करेंगे। रक्त जो है वो दो तरह के चीज़ों से मिलकर बना होता है। एक तो है ठोस अवयव, यानी कि रक्त में ठोस पदार्थ भी होते हैं, और दूसरा है द्रव्यी अवयव, यानी कि द्रव्य भी होते हैं। ठोस जो है वो रक्त कण कहलाता है और द्रव उसको प्लाज्मा कहते हैं। जो पानी के रूप में है वो क्या है? प्लाज्मा है। अब ये जो रक्त कण है ना, ठोस अवयव तीन होते हैं। लाल रक्त कण जिसको रेड ब्लड कार्पसल्स कहेंगे, ठीक है, और दूसरा श्वेत रक्त कण जिसको व्हाइट ब्लड कार्पसल्स कहेंगे या व्हाइट ब्लड सेल भी कहीं जगह पे लिखा हुआ है, रेड ब्लड सेल भी लिखा है। और तीसरा है पट्टिकाणु जिसको इंग्लिश में प्लेटलेट्स कहते हैं। तो अब हमें चार चीज़ पढ़ाई करना होगा। पहला तो आरबीसी पढ़ना होगा, दूसरा डब्ल्यूबीसी पढ़ना होगा, फिर प्लेटलेट्स पढ़ना होगा, फिर प्लाज्मा पढ़ना होगा। ये रक्त के चार मुख्य मतलब समझ सकते हैं कि अवयव है, यानी कि इसी चार चीज़ों को मिला करके हमारा ब्लड बना हुआ है। और ये तीन होते हैं ठोस और ये होते हैं द्रव, ये होते हैं द्रव। तो आपने समझ लिया। अब एक एक करके सबके बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहला हमें पढ़ना है आरबीसी, सॉरी है हाँ आरबीसी यानी कि रेड ब्लड सेल या रेड ब्लड कार्पसल्स।
पहला चीज आरबीसी के बारे में याद रखेंगे कि आरबीसी का रंग जो है हीमोग्लोबिन नामक प्रोटीन, ठीक है, अणु की उपस्थिति के कारण लाल होता है। आरबीसी नाम से स्पष्ट है, लाल रक्त कण, यानी कि ये लाल होगा। क्यों लाल होगा? तो हीमोग्लोबिन के कारण लाल होगा। दूसरा याद रखेंगे कि आरबीसी हीमोग्लोबिन के माध्यम से ऑक्सीजन तथा कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन करता है, सही बात है। आरबीसी में ही हीमोग्लोबिन होता है और हीमोग्लोबिन क्या करता है? ऑक्सीजन को शरीर के पूरे अंग में फैलाता है, पूरे अंग से कार्बन डाइऑक्साइड को लेकर के बाहर फेंकता है। तीसरा जो है, रक्तधानियों की लाल रक्त कोशिकाओं में केंद्रक नहीं पाया जाता है। ये आप क्या करेंगे, याद रखने की कोशिश करेंगे। रक्तधानियों की, रक्तधानियों की लाल रक्त कोशिकाओं में जो है केंद्रक नहीं पाए जाते हैं। जो लाल रक्त कण है उसमें कोशिका नहीं पाया जाता, आरबीसी में कोशिका नहीं पाया जाता है। अगला याद रखेंगे कि आरबीसी अथवा हीमोग्लोबिन की कमी से रक्तालाप, इस लाप, रक्ताल्पता, रक्ताल्पता यानी कि एनीमिया कह लो इंग्लिश में, नामक रोग हो जाता है। अगर जिस शरीर, जिसके बॉडी में आरबीसी या हीमोग्लोबिन कम हो गया तो उसको एनीमिया नाम का बीमारी हो जाता है। कौन सा बीमारी हो जाता है? एनीमिया नाम का बीमारी हो जाता है। और एनीमिया में क्या होता है कि शरीर पीला पीला सा हो जाता है, ठीक है। अगला है हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन को श्वसन वर्णक भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि हीमोग्लोबिन ही ऑक्सीजन को शरीर में फैलाने का काम करता है, तो ये श्वास में हेल्प करता है हमारा। दूसरा बात याद रखेंगे कि जो आरबीसी है इसका जीवन काल 120 दिनों का होता है, यानी कि आरबीसी 120 दिन तक जिंदा रहता है हमारे ब्लड में, फिर मर जाता है, फिर नया आरबीसी बनता है, फिर 120 दिन के बाद मर गया, फिर नया आरबीसी हमारे शरीर में बनता रहता है, ठीक है। इसके बाद याद रखेंगे कि आरबीसी की संख्या जो है पाँच गुने दस का पावर छः जो है प्रति मिलीमीटर क्यू होता है, यानी कि एक मिलीमीटर क्यू रक्त में पाँच गुने दस का पावर छः जो है वो आरबीसी पाए जाते हैं, आरबीसी पाए जाते हैं। तो ये आपने आरबीसी देखा। अब हम लोग देखने वाले हैं डब्ल्यूबीसी। डब्ल्यूबीसी के बारे में जानिए। डब्ल्यूबीसी क्या है? श्वेत रक्त कण। श्वेत रक्त कण के बारे में दो तीन चीजें जान लीजिए। ये लाल रक्त कणों की अपेक्षा बड़े आकार की होती है, यानी कि श्वेत रक्त कण का आकार बड़ा होता है। इसमें केंद्रक भी पाया जाता है। ये भी कोशिका है तो कोशिका में तो केंद्रक पाया जाएगा, लेकिन उस वाले कोशिका में केंद्रक नहीं पाया जाता है, इसमें केंद्रक पाया जाता है। दूसरा याद रखेंगे कि डब्ल्यूबीसी को ल्यूकोसाइट्स या सफ़ेद कर्पसल्स भी कहते हैं, सफ़ेद कर्पसल्स भी कहते हैं, व्हाइट ब्लड कर्पसल्स यानी कि श्वेत रक्त कर्पसल्स भी कह सकते हैं, ठीक है। यह शरीर को संक्रामक रोगों से लड़ने की शक्ति प्रदान करता है। जो संक्रामक रोग है, खुजली है, कोरोना है, इस सबसे लड़ने में हेल्प कौन करता है? तो डब्ल्यूबीसी करता है। इसकी संख्या याद रखेंगे पाँच हजार से सात हजार प्रति मिलीमीटर क्यूब होता है। एक मिलीमीटर क्यूब ब्लड में पाँच से सात हजार तक डब्ल्यूबीसी हो सकते हैं, ये आपको याद रखना है। इसके बाद पढ़ने वाले पट्टिकाणु यानी कि प्लेटलेट्स। पट्टिकाणु यानी कि प्लेटलेट्स क्या होता है समझने की कोशिश कीजिएगा। प्लेटलेट्स के बारे में दो तीन चीजें जानिए। प्लेटलेट्स रक्त का वह अवयव है जो कट जाने पर रक्त का थक्का बनाने में सहायक हैं। अगर आपका शरीर कहीं पे कट गया, हल्का खरोच आ गया तो ब्लड बहने लगता है, तो जहाँ पे कटता है वो ब्लड का थक्का बना देता है। कौन? प्लेटलेट्स यानी कि पट्टिकाणु। अब थक्का बन गया तो जम गया, जमने के कारण क्या होगा? तो हमारा ब्लड बाहर नहीं आएगा। और जिसमें प्लेटलेट्स कम होता है उसका अगर कहीं पे कट गया तो बस जल्दी ब्लड रुकता ही नहीं जाता, जल्दी ब्लड रुकता ही नहीं रहता है। तो प्लेटलेट्स का होना भी हमारे शरीर में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये रक्त का थक्का बनाने में सहायक। एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, पूछेगा भी कि रक्त यानी कि ब्लड का थक्का बनाने का काम कौन करता है जब अगर कट जाता है उस टाइम पर। तो कटने के टाइम पर रक्त का थक्का बनाने का, जैसे मान लीजिए कि ये आपका हाथ है, यहाँ पर खरोच आ गया, कट गया, तो यहाँ से ब्लड निकलना शुरू हो जाएगा। लेकिन पट्टिकाणु क्या करते हैं यानी कि प्लेटलेट्स क्या करते हैं, यहाँ पर थक्का बना देता है। थक्का बन गया तो यहाँ पर अब ब्लड नहीं निकलेगा। यह आरबीसी और डब्ल्यूबीसी की अपेक्षा छोटी रक्त कण होती है। और तीसरा याद रखेंगे कि ये लगभग तीस, ठीक है, सॉरी तीन सौ, तीन सौ हजार यानी कि इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख यानी कि तीन लाख, ठीक है, तीन लाख प्रति मिलीमीटर क्यूब होता है, यानी कि एक मिलीमीटर क्यूब ब्लड में तीन लाख प्लेटलेट्स पाए जाते हैं। प्लेटलेट्स के बाद हम पढ़ने वाले हैं प्लाज्मा, जो कि ब्लड में ही पाए जाते हैं। प्लाज्मा के बारे में सबसे पहला चीज़ याद रखेंगे कि यह रक्त का एक तरल घटक होता है। रक्त का कैसा घटक है? तरल घटक होता है। दूसरा चीज़ याद रखेंगे कि प्लाज्मा का रंग पीला होता है। पौसे प्लाज्मा पौसे पीला, पौसे प्लाज्मा पौसे पीला होता है। तीसरा याद रखेंगे कि प्लाज्मा में आ, प्लाज्मा में आयतन के अनुसार पाँच प्रतिशत सॉरी सॉरी रक्त में, कहाँ पर? रक्त में आयतन के अनुसार पाँच प्रतिशत प्लाज्मा होता है, जिसमें बिरानवे प्रतिशत जल पाया जाता है। अगर रक्त है, ठीक, एक सौ परसेंट, तो उसमें पाँच प्रतिशत प्लाज्मा है, ठीक है, पाँच प्रतिशत क्या है? प्लाज्मा है। यानी कि सीधा समझ लीजिए, अगर एक सौ ग्राम ब्लड है तो इसमें पाँच ग्राम, पाँच ग्राम क्या होगा? प्लाज्मा होगा, और ये पाँच ग्राम प्लाज्मा में बिरानवे परसेंट जल ही होगा। इस पाँच ग्राम में बिरानवे परसेंट कितना होगा? जल होगा, बाकी के अलग चीज़ें सब होंगे। अगला याद रखेंगे कि यह रक्त का थक्का जमने एवं रक्त के परासरण दाब को नियंत्रित करने का काम करते हैं। थक्का जमने में ये भी काम करता है और परासरण दाब को भी कंट्रोल करने का जो है काम करता है प्लाज्मा। तो प्लाज्मा के बारे में ये आप याद रखेंगे। अगला है रक्त के कार्य। रक्त के कार्य को समझ लीजिए, फिर अगले क्लास में रक्तचाप यानी कि बीपी पढ़ेंगे। रक्त का काम, ब्लड का क्या-क्या काम है? तो ब्लड का पहला महत्वपूर्ण काम, रक्त ऑक्सीजन एवं कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन करता है। सही बात है, ऑक्सीजन को फेफड़ा से लेकर के पूरे शरीर में फैलाना, पूरे शरीर से कार्बन डाइऑक्साइड को लेकर के हमारे आ, शरीर से बाहर करना, कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर करना, ये काम है। दूसरा, यह पोषक पदार्थ एवं हार्मोन का परिवहन करता है। सही बात है, पोषक पदार्थ जो हम भोजन के रूप में खाते हैं उसका शरीर से एक जगह से दूसरी जगह कौन लेके जाने का काम करता है? तो ब्लड एक जगह से दूसरी जगह तो उसको लेके जाने का काम करता है। और तीसरा, यह शरीर के ताप को नियंत्रित रखता है। सही बात है, टेम्परेचर को भी कंट्रोल करता है। और अगला है कि यह टेम्परेचर को भी कंट्रोल करता है। सही बात है, कैसे देखिए, हमारा जो ब्लड है वही टेम्परेचर को बढ़ाता या घटाता है। कैसे, ये आप समझने की क्या कीजिएगा, कोशिश कीजिएगा। होता क्या है, तो क्लास चालू कीजिए, बिल्कुल ठीक है, कर रहे हैं भाई साहब, क्लास तो भी चल ही रहा है, ठीक है। तो होता क्या है, समझने की कोशिश कीजिए। ये शरीर के ताप को नियंत्रित करता है, हमारा शरीर का जो टेम्परेचर है उसको भी कंट्रोल करके रखता है। बुखार लगने के टाइम पर क्या होता है, ब्लड का टेम्परेचर ही बढ़ता है, और ब्लड का टेम्परेचर बढ़ गया तो लोग कहते हैं कि बुखार लग गया, तो उस टेम्परेचर को कंट्रोल करके रखने का काम रक्त करता है। और ये संक्रामक रोग से सुरक्षा, शरीर का सुरक्षा भी करता है, संक्रामक रोग से भी हमको बचाने का काम करता है रक्त यानी कि ब्लड। तो ये सब चीज़ें आप ब्लड के बारे में याद रखेंगे। अगले क्लास में हम लोग बीपी पढ़ेंगे यानी कि ब्लड प्रेशर पढ़ेंगे, यानी कि रक्तदाब पढ़ेंगे कि रक्तदाब जो है क्या होता है। ओके, तो आज के लिए इतना ही रखेंगे। Thank you so much, मिलेंगे फिर हम लोग अगले क्लास में। Good bye, take care.